Hello and welcome friends, आइए आज हम सीख लेते हैं Java में पैटर्न बनाना। और वो पैटर्न हम कैसा बनाएंगे, ये ऐसा पैटर्न होगा। ये देख सकते हैं आप, दो दो के अंतर पे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। ये इस तरह का एक पैटर्न हमें बनाना है। और इसके पहले भी पैटर्न बनाना हम सीख चुके हैं। कमांड लाइन आर्गुमेंट पे ये पैटर्न हम बना रहे हैं और इसमें ये दो दो का डिफरेंस होगा। तो चलिए ये देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं कोड। यहाँ पर सबसे पहले मैं लिखूंगा क्लास बनाऊंगा, तो मैं यहाँ क्लास बनाता हूँ पब्लिक क्लास की के नाम से मैं क्लास बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये की के नाम से मैंने क्लास बना लिया, कर्ली ब्रैकेट लगाया और अब यहाँ पर लिखेंगे पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, यहाँ लिखेंगे स्ट्रिंग A R G S, यानी आर्गुमेंट पास करेंगे। कुल मिलाकर के कहना ये है। अब यहाँ पर डेटा टाइप इंट टाइप का ले लिया हमने, और इंट टाइप का डेटा टाइप लेने के बाद हमें यहाँ पे दो वेरिएबल्स बनाने होंगे, आई और जे। चलिए कोई भी वेरिएबल बना सकते हैं, मैंने आई और जे ही बना लिया। अब यहाँ पर हमें फॉर लूप लगाना है, ठीक है। तो ये फॉर लूप लगाया हमने, आई की वैल्यू को स्टार्ट कर रहा हूँ एट से, ठीक है। I is greater than zero ये मैंने लिखा। और अब यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा, आई यहाँ पे लिखा मैंने और लिखा minus, okay, is equal to two. इसका मतलब यही है कि फॉर लूप लगा रहा हूं फिर से। अब की बारी j की वैल्यू को टू से स्टार्ट कर रहा हूं, j is less than और इक्वल टू आई कर दे रहा हूं, और यहां पर j plus plus कर सकते हैं, करवा देंगे value system dot out dot print. मैं यहाँ पे एल एन नहीं लिख रहा हूँ, लाइन नहीं चेंज करनी है अभी मैं मुझे, ठीक है। यहाँ j की वैल्यू को प्रिंट करवाना है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्लस j, okay, और j की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। एंटर करके नीचे ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं, एंटर प्रेस करेंगे। फिर यहाँ पे system dot out dot print L N लगाएंगे, यहाँ पे सिस्टम कर लेते हैं। इस बार हमें लाइन चेंज करनी है इसलिए एल एन लगा रहा हूँ। और यहाँ पे खाली गैप प्रिंट हो जाए और कुछ नहीं प्रिंट हो, खाली गैप प्रिंट हो जाए, ये लिख दिया हमने। और इसके बाद एक करली ब्रैकेट, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तीनों करली ब्रैकेट हमने क्लोज कर दिया। और की डॉट Java के नाम से इसको सेव कर लेता हूं मैं, क्योंकि क्लास भी इसी नाम से बना हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप की के ई वाई, तो की डॉट Java करता हूं मैं, एंटर प्रेस करता हूँ। अब ये सेव हो चुका है। अब हमें सीधा चलना है कहाँ, कमांड प्रॉम्प्ट पर। ओपन किया हमने, डेस्कटॉप पे जाते हैं क्योंकि हमारी फाइल डेस्कटॉप पे ही है। एंटर प्रेस किया हमने और यहाँ पे लिखते हैं हम Java C और डेस्कटॉप, सॉरी फाइल का नाम है हमारे की डॉट Java. तो एंटर प्रेस किया हमने, तो अगर कोई एरर नहीं है तो हमारी फाइल कंपाइल हो चुकी है। अब इसको रन करवाना है, लिखेंगे Java और सिर्फ फाइल का नाम भर लिखिए, एंटर प्रेस कीजिए। तो ये देखिए ये पैटर्न जो है प्रिंट हो गया है। लेकिन आप देख सकते हैं इसके बीच में जो है ये कॉन्टिन्यूअस वे में प्रिंट हो रहा है पैटर्न। हम चाहते हैं कि एक एक के डिफरेंस पे ये प्रिंट हो, तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए हमको यहाँ पर थोड़ी सी चेंजिंग करनी होगी। क्या करनी होगी आइए देख लेते हैं। यहाँ पर हम लिखते हैं j plus is equal to two, okay, ये लिख दिया हमने। और अब इसको सेव करना है हमें, सेव कर दिया। इसको क्लोज करके दोबारा से ओपन करना होगा। यहाँ से अब ओपन करते हैं, सी एम डी ओपन कर लिया हमने, डेस्कटॉप पे आ जाते हैं और अब कंपाइल करते हैं अपनी फाइल को। Java C की के नाम से था, की डॉट Java, कंपाइल हो गई फाइल। और अब इसको रन करवा देते हैं Java की। तो ये देख सकते हैं अब एक एक की गैपिंग पे आ रहा है। तो लूप जो लगाया हमने उसका क्या मतलब है, उसका मतलब जो है ये गैपिंग से है। देखिए यहाँ पर अगर मैं प्लस प्लस कर दूंगा तो कॉन्टिन्यू वे में ये क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। और अगर माइनस माइनस कर दूंगा तो कॉन्टिन्यू वे में ये इंक्रीज होगा। तो दोनों में यही डिफरेंस है और यही डिफरेंस बताने के लिए मैंने आपको ये प्रोग्राम दिखाया है। उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको समझ में आई होगी। चलिए एक बार और यहाँ पे फिर से लिखता हूँ Java की के नाम से था, तो यहाँ की लिखा हमने, तो ये देखिए पैटर्न प्रिंट हो गया। फिर से करता हूँ Java की, तो ये पैटर्न प्रिंट हो जाएगा। अब हम इसमें थोड़ी और चेंजिंग कर लेते हैं। यहाँ से आ, ये जो है एट से start is equal to eight किया है हमने और ये is equal to to किया है, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ is equal to fifteen कर देता हूँ, ओके। और यहाँ पर करता हूँ is equal to three, मतलब तीन तीन क्या मतलब ये रहेगा। और ये जो है इसको मैं थ्री कर देता हूँ, थ्री किया मतलब अब तीन तीन के गैप पे ये प्रिंट होगा, कहने का ये मतलब है। तो यहाँ से इसको सेव करता हूँ, और अब इसको रन करवाता हूँ यहाँ से। तो यहाँ लिखा मैंने Java, एक बार इसको पहले क्लोज कर लेता हूँ वरना ये आएगा नहीं। यहाँ से सी एम डी ओपन किया हमने, सी डी डेस्कटॉप, और यहाँ पर Java C और क्या नाम है की डॉट Java, एंटर प्रेस करेंगे तो ये फाइल हमारी कंपाइल्ड हो जाएगी। अब हमको रन करवाना है तो लिखेंगे Java और की के ई वाई, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये इस बार जो है तीन तीन के गैप पे ये प्रिंट हो रहा है। आप देख सकते हैं पहले पंद्रह आया, फिर बारह आया, फिर नौ आया, फिर छह आया, फिर तीन आया, फिर यहाँ पर देख सकते हैं बारह नौ छह तीन, तीन तीन के गैप पे ये प्रिंट हो रहा है। इस तरीके से लूप का बहुत ही बेहतरीन आप यूज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये पैटर्न प्रोग्रामिंग आपको जरूर समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.